यार वैसे तो SBI भारत का सबसे बड़ा और पुराना बैंक है और भारत में आप सबसे सुरक्षित भी कह सकते हो, लेकिन भारत के अंदर जो SBI बैंक है वो आपको सबसे कम ब्याज दर देता है सेविंग खाते के अंदर भी और एफडी के अंदर भी। तो लोग हमसे पूछते रहते हैं कि यार फिर भी हमें SBI के अंदर खाता क्यों खुलवाना चाहिए, क्योंकि बाकी बैंक्स भी तो है जैसे कि AU, IDFC, ये SBI से कई अच्छा ब्याज दर आपको देते हैं, तो फिर भी हमें SBI के अंदर ही खाता क्यों खुलवाना चाहिए? तो इसके मुख्य तीन कारण है। सबसे पहला मुख्य कारण यह है कि भारत के अंदर SBI के बहुत सारे ब्रांचेस है, तो कल को कुछ गड़बड़ हो जाती है तो आप अपने नज़दीकी ब्रांच जाके उसको सॉर्ट आउट कर सकते हो। और जो बाकी के बैंक है जैसे कि AU या फिर IDFC, आपने हमने जैसे बात करी, उनके ब्रांचेस बहुत कम है। भले ही आपको SBI बैंक के अंदर इंटरेस्ट रेट कम मिले, लेकिन जो PSU बैंक्स होते हैं उनके अंदर आपको लोन काफी अच्छे रेट पे मिल जाता है। और अगर आपको उस खाते, उस बैंक में सेविंग खाता हो तो फिर आपको लोन के लिए प्रेफरेंस भी मिल जाता है। तीसरा मुख्य कारण मुझे ये लगा कि PSU बैंक के अंदर आपको बैंक लॉकर सबसे सस्ता मिल जाता है। लोन तो आपको फिर भी कहीं भी मिल जाएगा, लेकिन PSU बैंक के अंदर आपको बैंक लॉकर काफी सस्ता मिल जाता है अगर हम लोग तुलना करें किसी प्राइवेट बैंक के साथ। अब चलिए आपको ये तो समझ आ गया कि आपको SBI के अंदर खाता क्यों खोलना चाहिए। अब ज़ीरो बैलेंस के अंदर SBI आपको चार पर्याय देता है, दो आप ऑफलाइन खोल सकते हो और दो ऑनलाइन खोल सकते हो। अब इस वीडियो में SBI zero balance account opening से रिलेटेड सारी बातें हम लोग करने वाले हैं, क्या फायदा है, क्या नुकसान है, किसके लिए कौन सा खाता सही रहेगा, और एंड में पूरा अकाउंट ओपनिंग का प्रोसेस भी मैं आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाऊंगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। जैसे कि मैंने आपको बताया, इसके अंदर आपको चार ऑप्शन मिलते हैं ज़ीरो बैलेंस के अंदर। तो सबसे पहला है SBI Insta plus savings account, दूसरा है SBI digital savings account, तीसरा है SBI basic savings bank deposit account और चौथा है SBI सेविंग्स अकाउंट। तो चार अकाउंट मैंने आपको बताया, उसमें से दो पहले अकाउंट जो थे SBI इंस्टा प्लस और डिजिटल सेविंग्स, ये आप ऑनलाइन भी खोल सकते हो, लेकिन जो बाद में दो बताए थे बेसिक सेविंग्स अकाउंट और SBI सेविंग्स, इसके लिए आपको ब्रांच जाना पड़ेगा। जो बेसिक सेविंग्स अकाउंट है वो नाम से पता लग रहा है कि इसके अंदर जो फीचर्स है वो लिमिटेड है, और ये अकाउंट खास उन लोगों के लिए बनाया गया है जो अंडर प्रिविलेज है और उनको सिर्फ प्रोत्साहन देना है बचत करने के लिए। लेकिन जो SBI सेविंग्स है वो पूरा अकाउंट है, उसके अंदर कोई लिमिटेशन नहीं है, लेकिन वो आपको ब्रांच जाके खुलवाना पड़ेगा। लेकिन दिक्कत यहाँ पर आती है कि जब आप ब्रांच जाते हुए अकाउंट खुलवाने के लिए तो वहां पर आपको मना कर दिया जाता है, क्योंकि उनके भी अपने टारगेट्स होते हैं। अब वैसे तो SBI की वेबसाइट पर भी लिखा हुआ है कि यह क्लियरली ज़ीरो बैलेंस अकाउंट है। अगर आप ब्रांच में जाते भी हो तब भी वो लोग आपको थोड़ा सा घुमाएंगे कि ऐसा पहले होता था अब नहीं होता है, या फिर अगर वो मान भी गए तो आपसे कुछ ना कुछ दो से तीन हज़ार रुपये का छोटा मोटा इंश्योरेंस करवा लेंगे, बोलेंगे कि ये बहुत ज़रूरी होता है। लेकिन आरबीआई ने क्लियरली बोला है कि ऐसा कुछ नहीं है, ये ज़ीरो बैलेंस अकाउंट है। तो क्लियरली हमें यहाँ पर पता चल रहा है कि ये अकाउंट खुलवाना थोड़ा मुश्किल है। अगर बात करें तो हमारे पास बचते सिर्फ दो अकाउंट, जो कि है इंस्टा प्लस और डिजिटल सेविंग्स अकाउंट। अब इंस्टा प्लस पूरी तरीके से डिजिटल खुल जाता है, आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है। लेकिन जो डिजिटल सेविंग्स अकाउंट है इसके लिए आप ऑनलाइन रजिस्टर करते हो, फिर आपको एक रेफरेंस नंबर मिलता है जिसको लेके आपको ब्रांच जाना पड़ता है।
तो अगर बात करें सच में तो सिर्फ इंस्टा प्लस ही एक अकाउंट है जिसको आप डिजिटली खुलवा सकते हो। चलो अब बात करते हैं इंस्टा प्लस सेविंग अकाउंट की डिटेल्स। सबसे पहले एलिजिबिलिटी की बात कर लेते हैं और यहाँ पर आपको तीन चीजों का ध्यान रखने की बहुत ज्यादा जरूरत है। सबसे पहला पॉइंट है कि आपको कोई भी एग्जिस्टिंग रिलेशनशिप नहीं होना चाहिए SBI के साथ, यानी कि कोई भी आपका पहले लोन नहीं होना चाहिए, कोई अकाउंट नहीं होना चाहिए, कोई पीएफ पीपीएफ कुछ नहीं होना चाहिए। अगर इनमें से कुछ भी है तो आप ये अकाउंट नहीं खुलवा सकते। अब दूसरा है कि आपका मोबाइल और ईमेल आईडी अपने आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए, क्योंकि जब ये वीडियो केवाईसी करेंगे तो आपका ईमेल और ईमेल ओटीपी वेरीफाई होगा। तीसरा और आखिरी है कि इसके अंदर आपको जॉइंट अकाउंट खुलवाने का कोई भी ऑप्शन नहीं मिलेगा। अब ये तो बात हो गई एलिजिबिलिटी की। अब देखते हैं कि इंस्टा प्लस अकाउंट के फीचर्स क्या क्या है। अब इस अकाउंट के साथ आपको एक क्लासिक रुपे डेबिट कार्ड मिलेगा, जिसको इशू करने के लिए कोई चार्जेस नहीं लगेंगे, लेकिन आपको सालाना शुल्क लगेगा 200 प्लस जीएसटी का। इस कार्ड को आप कस्टमाइज भी करवा सकते हो, अप्लाई करते समय कस्टमाइजेशन का ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। इंस्टा प्लस अकाउंट में आपको कॉम्प्लीमेंट्री चेकबुक पासबुक नहीं मिलता है, अगर आपको चाहिए तो आपको अलग से अप्लाई करना पड़ेगा। अब चलिए हम लोग देखेंगे कि स्टेप बाय स्टेप आपको अकाउंट कैसे खुलवाना है। पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगा। तो गाइस सबसे पहले आपको SBI का योनो ऐप डाउनलोड करना है। अब यहाँ पर आप ध्यान रखना कि जब आप प्ले स्टोर पे जाओगे तो इनका एक लाइट वर्जन भी आता है, like S B I YONO lite version, उसको आपको डाउनलोड नहीं करना है, आपको S B I YONO app download करना है। अकाउंट ओपनिंग का पूरा प्रोसेस शुरू करने से पहले एक बात मैं क्लियर करना चाहूंगा कि आपसे पैसा कमाना मेरा मोटिव नहीं है, इसलिए कोई भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में नहीं दे रहा हूं, आप सीधा जाके प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना, क्योंकि अगर वैसा होता, पैसे कमाने होते तो मैं वैसा करता, लेकिन मेरा मोटिव वो नहीं है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज एक अच्छा सा कॉमेंट जरूर कर देना, क्योंकि वही मेरी कमाई है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब जैसे ही आप योनो ऐप डाउनलोड करोगे तो SBI आपसे आपके फोन की लोकेशन का एक्सेस मांगता है, तो वो एक्सेस आपको देना पड़ेगा। अब वहां पर वाइल यूजिंग द ऐप को चूज करके आगे बढ़ सकते हो। जो भी स्क्रीन खुलेगी उसके नीचे ओपन सेविंग्स अकाउंट में क्लिक कर देना। नेक्स्ट स्क्रीन में आपको सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे, लेकिन उसके नीचे आपको दिखेगा इंस्टा प्लस सेविंग्स अकाउंट, आपको वहां पर क्लिक करना। इसमें आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे। सबसे पहला है कि विदाउट ब्रांच विजिट और विद ब्रांच विजिट। तो अगर आपका जो मोबाइल नंबर है वो आपके आधार कार्ड से लिंक नहीं है तो फिर आपको, या फिर कोई भी आपकी ऐसी दिक्कत है जिसमें केवाईसी में दिक्कत हो सकती है, तो आपको विद ब्रांच विजिट पर क्लिक करना है। अगर आपकी कोई भी दिक्कत नहीं है, केवाईसी एकदम स्मूथली हो सकती है, तो विद विदाउट ब्रांच आप क्लिक कर सकते हो। अब यहाँ पर हम लोग क्लिक करेंगे विदाउट ब्रांच के ऊपर, क्योंकि हमारा सब कुछ सॉर्टेड है। जैसे आप आगे बढ़ोगे, जो आपको नेक्स्ट स्क्रीन आएगी उस पर आपको दिखाई देगा I want to open a salary account, उस पर गलती से भी क्लिक मत करना। अगली स्टेप है, वहां पर आपको स्टार्ट अ न्यू एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। और जैसे कि आप देख सकते हो कि इसमें आप आधा एप्लीकेशन अभी फिलहाल कंप्लीट करके बाद में भी आधा जो बचा हुआ एप्लीकेशन है उसको कंप्लीट कर सकते हो। और ऐसे में आपको रिज्यूम एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। अगली स्टेप है, उसमें आपको सारे टर्म्स एंड कंडीशंस को ठीक से पढ़ना है और फिर अपना मोबाइल और ईमेल आईडी डालना है। अब वही मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डालना जो आपके आधार कार्ड से लिंक है, वरना आपको ब्रांच जाना पड़ेगा। आप यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करोगे, आपको एसएमएस द्वारा और एक ईमेल द्वारा ओटीपी आएगा जिसको डाल के आपको वेरीफाई करना है। इसके नेक्स्ट स्क्रीन पर आप देख सकते हो कि आपको पासवर्ड क्रिएट करना पड़ेगा। अब ध्यान रखना कि पासवर्ड आपको ऐप खोलने के लिए लगने वाला है ये, जो ट्रांजैक्शन वाला पासवर्ड है वो आपसे थोड़ी देर बाद बनवाया जाएगा। और एक बात जरूर याद रखना कि दोनों पासवर्ड को संभाल के रखना, क्योंकि अगर गुम हो जाता है तो बाद में मुश्किल हो सकती है। इनकेस आपका एप्लीकेशन का पासवर्ड गुम हो जाता है तो उसके लिए आप एक सिक्योरिटी क्वेश्चन भी सेट करके रख सकते हो। नेक्स्ट स्टेप में आपको एक डिक्लेरेशन फॉर्म दिखाई देगा, उस पर आपको खाली एग्री कर देना है। और उसका सिंपल मतलब यही होता है कि आप इंडिया के रेसिडेंट हो और आप टैक्स वगैरह सब इंडिया में ही भरते हो। अब जो नेक्स्ट स्टेप है, यहाँ पर आपकी, आपको अपनी पर्सनल डिटेल सारी फिल करनी होगी, जिसकी शुरुआत जो होगी वो आधार नंबर से होगी। और अगर आधार नंबर नहीं है तो आप वीआईडी नंबर भी डाल के शुरुआत कर सकते हो। फिर जो अगला स्टेप है उसमें आपको अपने आधार कार्ड से जुड़ा हुआ जो भी मोबाइल नंबर है उस पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी डाल के आपको वेरीफाई करना है। और उसके बाद स्क्रीन के ऊपर आपको दिखाई देगा जो भी आधार कार्ड से जुड़ी हुई डिटेल्स है, जैसे कि आपका नाम हो गया, बर्थ ऑफ ईयर हो गया, वो सब आपको दिखाई देगा। अगर सब कुछ ठीक है तो आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब जो नेक्स्ट स्क्रीन है वहां पर आपको अपना एड्रेस डाल देना है। एड्रेस डालने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको अपना पैन कार्ड का जो नंबर है वो एंटर कर देना है। वो एंटर, एंटर करने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको अपने आधार कार्ड की एक फोटो खींच के अपलोड कर देनी है। जो नेक्स्ट स्क्रीन है वहां पर आपको अपने एजुकेशन क्वालिफिकेशन, आप शादीशुदा हो या नहीं, आपका कितना आपका एनुअल इनकम है, आपका रिलीजन क्या है, वो सब कैटेगरी वगैरह, कैटेगरी वगैरह वो सब भरना पड़ेगा। और उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप में आपको अपने नॉमिनी की डिटेल्स डालनी होगी। आखिर में आपको अपना होम ब्रांच सिलेक्ट करना पड़ेगा। अब यहाँ पर ऑलमोस्ट हमारा जो प्रोसेस है वो खत्म होने वाला है। तो अगला स्टेप है उसके अंदर आप अपना जो डेबिट कार्ड है उसको अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो, यानी कि अपना नाम वगैरह कुछ भी डाल के आप उसको कस्टमाइज कर सकते हो। बस इसके बाद आपका एक टोकन नंबर जनरेट हो जाएगा जिसको आप नोट करके रख लेना, क्योंकि वीडियो केवाईसी के काम आपको केवाईसी के दौरान आपको काम आ जाएगा। अब जो अगली स्टेप है उसके अंदर आपकी वीडियो केवाईसी होगी और वीडियो केवाईसी के पहले ही आपके पास अपना पैन कार्ड, आधार कार्ड और दो ब्लैंक पेपर और पेन चाहिए। केवाईसी के लिए आपको अपने फोन का कैमरा, उसका एक्सेस या फिर अपने लोकेशन का एक्सेस, अपने माइक्रोफोन का एक्सेस, सब एक्सेस आपको देने पड़ेंगे। और वीडियो केवाईसी के दौरान जो SBI ऑफिशियल्स है वो आपसे कुछ सवाल पूछ सकते हैं, जैसे कि आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, आपका नाम क्या है, और आपको पैन कार्ड नंबर और आधार नंबर उनको लिख के दिखाना पड़ेगा। तो केवाईसी होने के बाद आपका जो अकाउंट है वो एक्टिवेट हो जाएगा और आप उसे नॉर्मली यूज कर पाएंगे। और अकाउंट एक्टिवेट होने से तीन दिन बाद आपका जो फिजिकल डेबिट कार्ड है वो भी आपके घर तक पहुंच जाएगा। अकाउंट ओपनिंग से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल आपके मन में है तो मुझे कमेंट्स में जरूर पूछ लेना, और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक अच्छा सा कमेंट जरूर कर लेना ताकि मेरी मेहनत सफल हो जाएगी।